हेलो गाइस, मेरा नाम है Rahul Agarwal and welcome back to digital solved. तो गाइस आज मैं आपको callextension के बारे में बताऊंगा। ये Google Search Ads में एक टाइप ऑफ एक्सटेंशन होती है जो खाली मोबाइल डिवाइसेस के लिए यूज़ होती है। इस-, इसमें बेसिकली आपका नंबर जो है वो हाईलाइट हो जाता है मोबाइल डिवाइसेस पे और बिना ऐड को क्लिक करे ही आप पहले डायरेक्टली call कर सकते हैं उस ऐड के थ्रू। तो चलिए मैं google ads के अपने डैशबोर्ड पे आ गया हूँ। मेरा ऐड ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है। मैं चाहता हूँ एड्स एंड एक्सटेंशन के ऑप्शन पर डायरेक्टली एक्सटेंशन पर क्लिक कर देता हूँ। ध्यान रखिएगा गाइस, अगर आप कभी भी कोई सर्च ऐड बना रहे हैं तो एक्सटेंशन का ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। कम से कम दो या तीन एक्सटेंशन ज़रूर यूज़ करिए। Google Search Ads में एक्सटेंशन यूज़ करने से आपको ज़रूर ही ctr में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, ये क्योंकि गूगल के एल्गोरिथम के साथ ही चलती है और गूगल का एल्गोरिथम चाहता है कि आप ऐसे एक्सटेंशन यूज़ करें। तो चलिए यहाँ पे मैं अपने डैशबोर्ड पर आ गया हूँ। google ads के ये मैंने ऐड बनाया था कुछ टाइम पहले। हम इधर चलते हैं एड्स एंड एक्सटेंशन के ऑप्शंस पे और इधर हमारे पास एड्स और इधर एक्सटेंशन, तो एक्सटेंशन पे क्लिक कर देते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक्सटेंशन ऑलरेडी तीन बना रखी हैं। मैं आपको बता देता हूँ एक बार कि काफ़ी सारी टाइप की होती हैं। इधर आप प्लस करके साइन पे क्लिक करेंगे तो आपको साइट लिंक एक्सटेंशन मिल जाएगी। इसमें बेसिकली एक छोटा सा लिंक नीचे होगा, एक्सटर्नल लिंक होगा जो आपकी वेबसाइट का ही होगा, बट आपको एक तरह से शॉर्टकट क्रिएट करने का मौका मिल जाएगा। और हाँ, callout extension और callextension दोनों अलग अलग चीज़ हैं। callextension से सीधा call जाने का ऑप्शन मिलता है आपके यूज़र्स को। स्ट्रक्चर्ड स्निपेट एक्सटेंशन हो जाती है आपकी, हाईलाइट करती है स्पेसिफिक एस्पेक्ट्स को, स्पेसिफिक लिंक्स को आप डायरेक्टली नीचे डाल सकते हैं और डायरेक्टली जो आपका यूज़र है हो सकता है वो आपके ऐड पे ना क्लिक करे और बल्कि इस एक्सटेंशन पे क्लिक करके आपकी वेबसाइट के पहुंच जाए। callextension मैंने आपको बता ही दिया, डायरेक्ट call करने का ऑप्शन हो जाता है। लीड एक्सटेंशन होती है वो डिफरेंट फॉर्म्स जो अगर कोई सबमिट करता है आपकी वेबसाइट पे तो उनकी डिटेल्स के लिए होती है। location extension हो गई गाइस, अगर आपका कोई गूगल माई बिजनेस पे अकाउंट है, आपकी कोई रजिस्टर्ड है ऑफिस गूगल पे, तो आप उसका एड्रेस जो फीड करते हैं गूगल मैप्स के थ्रू वो शो हो जाता है उसमें। अफिलिएट एक्सटेंशन जो हो गई वो आपके डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस को प्रमोट करने के लिए होती है। अगर आपकी एक ब्रांच का और एक ब्रांच का और है तो आप सबका लिंक्स एक साथ दे सकते हैं। प्राइस एक्सटेंशन हो गई, एज अ नेम सजेस्ट, आपका प्रोडक्ट है अगर कोई या सर्विस है कोई, तो आप उसका डायरेक्टली प्राइस यहाँ कोट कर सकते हैं। ऐप एक्सटेंशन आप तभी यूज़ करेंगे जब आपके पास कोई ऐप होगा और डायरेक्टली इंस्टॉल लिंक आप नीचे वहाँ दे सकते हैं। प्रमोशन एक्सटेंशन हो गई, आपके पास कोई स्पेशल ऑफर चल रहा है, आप सेल करना चाहते हैं स्पेशल ऑफर में, तो फिर आप वहाँ पे वो प्रमोशन एक्सटेंशन को यूज़ करके दिखा सकते हैं अपने यूज़र्स को। तो चलिए गाइस एक बार callextension बना के देखते हैं कि कैसे ये काम करती है। बहुत ही सिंपल है, इसको बनाना ज़्यादा कुछ लंबा चौड़ा काम नहीं है। अब हमारे पास callextension का टैब खुलते ही ऑप्शन दिख रहा है ऐड टू कैंपेन, अकाउंट या ऐड ग्रुप, ये तीन लेवल आ रहे हैं। अब ये बिल्कुल आपकी चॉइस है गाइस कि आपके पास किस लेवल पे इसको ऐड करना है। अगर आपका एक ही बिजनेस से अकाउंट रिलेटेड है, उसी नंबर पे चल रहा है, तो आप चाहे इसको कैंपेन या अकाउंट लेवल पे भी कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल इसको कैंपेन लेवल पे कर देता हूँ और फिर यहाँ पे क्रिएट न्यू का ऑप्शन है या फिर यूज़ एग्जिस्टिंग। तो यूज़ एग्जिस्टिंग का करके मैं दिखा देता हूँ आपको कि मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखी है और इधर नंबर आ रहा है जिस नाम से वो क्रिएटेड है।
तो क्रिएट न्यू पे मैं जाता हूँ, यहाँ पे मेरे को अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। तो ये मैंने कर लिया इंडिया सेलेक्ट और फिर मैं यहाँ पे फ़ोन नंबर लिख दूंगा। तो यहाँ पे मैं एक डेमो फ़ोन नंबर लिख देता हूँ आपको दिखाने के लिए गाइस। तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं गाइस। कन्वर्जन एक्शन का ऑप्शन दिखा रहा है हमें और use account settings call from ads ही कह रहा है ये। तो मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ, ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग है, इसमें हम ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास कॉल इंटरेक्शन बिड एडजस्टमेंट, यानी कि हम चाहते तो इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं बिड एडजस्टमेंट थोड़ी बहुत परसेंटेज में होती है। मैं इसको टेन परसेंट इंक्रीज़ कर देता हूँ तो ज़्यादा चांसेस हैं कि मेरी callextension वाली जो है ये काम करेगी। अब एडवांस्ड ऑप्शन पे चल के देख लेते हैं एक बार। डिवाइस प्रेफरेंस पूछ रहा है हमें यहाँ पे, तो मैं बिल्कुल रेकमेंड करूँगा इस इसको आप मोबाइल को टिक कर देते रहूँ, क्योंकि क्या होता है मोस्टली जो आपके callextension है वो मोबाइल से ही होगी काम। ऐसा तो बहुत ही कम होगा कि किसी ने लैपटॉप पे या डेस्कटॉप पे खोला हो और फिर वो मोबाइल से देख के call कर रहा हो। तो इसलिए आप इधर से मोबाइल ऑप्शन को ज़रूर टिक कर दीजिए ताकि आपकी कैंपेन जो है वो थोड़ी ऑप्टिमाइज़ हो जाए। अब एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इसमें है वो है शेड्यूलिंग का। डेट्स तो आप अपने अकॉर्डिंग शेड्यूल कर सकते हैं। मैं इधर देख लेता हूँ, चलो चौबीस तारीख कर दिया और एंड डेट हम कर देते हैं थर्टीएथ को। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट बात गाइस है आपकी डेज एंड आवर्स की, क्योंकि याद रखिएगा callextension है, कोई ना कोई जना call करेगा तो किसी इंसान को ही उठाना पड़ेगा, गूगल आपके लिए नहीं उठा रहा है call. तो आपके पास क्या इतना स्टाफ अवेलेबल है, क्या इतने लोग हैं जो कि चौबीसों घंटे हर दिन एक call उठा सकें? तो अगर नहीं तो बिल्कुल आपको ये याद रखना है कि अपना ऐड जो है अच्छे से शेड्यूल कर लें, वरना आपकी बिज़नेस पे ख़राब रेपुटेशन हो सकती है इसकी। सपोज़ मान लेते हैं मोस्टली मंडे टू फ्राइडेज काम होता है जैसे, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं मंडे टू फ्राइडेज और फिर यहाँ पे आप आवर्स भी सेलेक्ट कर लीजिए, अपने बिजनेस आवर्स जो है वर्किंग आवर्स हो गए, ताकि जो भी अगर कोई भी यूज़र call करता है तो हमेशा चांस रहेगा कि उसकी call पिक हो जाएगी और आपके बिज़नेस की रेपुटेशन मेंटेन रहेगी। तो यहाँ पे सपोज़ मैंने टेन टू सिक्स कर लिया है बिजनेस आवर्स, यानी कोई ना कोई जना अवेलेबल होना चाहिए इस टाइम पे आपके बिज़नेस में और इस नंबर पे कि वो call उठा सके। अब ये बात याद रखिएगा गाइस कि ये सिर्फ एक्सटेंशन के लिए है टाइमिंग, ये आपके पूरे ऐड के लिए नहीं है। तो आपका ऐड तो नॉर्मली रन करता रहेगा ऑफ आवर्स में भी, लेकिन जब मंडे टू फ्राइडेज को टेन टू सिक्स पी एम होगा तो फिर आपकी callextension भी विजिबल होगी। उसके अलावा आपका ऐड नॉर्मली रन हमेशा करता रहेगा। तो यहाँ पे मैंने सारी सेटिंग्स देख ली हैं, कर दी हैं फिल। अभी एक और ऑप्शन मैं देख रहा हूँ ऐड शेड्यूल का है, तो ये इसलिए होता है अगर आपकी बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड बिजनेस टाइमिंग है तो आप अपने आराम से सेटिंग देख सकते हैं कि किस दिन को किस समय अवेलेबल हो सकता है कोई जना call के लिए, तो फिर आप आराम से वो शेड्यूल कर सकते हैं। और राइट साइड में आप देख सकते हैं, ये प्रीव्यू देख सकते हैं कि ऐसे ही मेरी हेडलाइन है, ऐसे मेरे डिस्क्रिप्शन है और फिर ऐसी जो है callextension विजिबल होगी। तो ये मोबाइल पर है, ऊपर लिखा है, मैं एक बार आपको डेस्कटॉप का दिखा देता हूँ। ये हमने डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लिया और इधर आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पे ऐसा दिखता है। तो यूजुअली लोग इधर देख नहीं पाते हैं, ध्यान नहीं जाता है, इसलिए मैं रेकमेंड करूँगा कि डेस्कटॉप को इसको ना ही रखें, मोबाइल को ही करें। अब मैं इसको सेव कर दूंगा गाइस, तो ये मेरी एक्सटेंशन जो है सेव हो जाएगी और फिर जो एक्सटेंशन सेव हुई है वो सारी यहाँ पे लिस्ट में आपके पास आ जाएंगी, आप देख सकते हैं। अगर आपने कोई भी एक्सटेंशन क्रिएट करी है तो याद रखिए आप उसे वो काफ़ी ऐड ग्रुप्स में कैंपेन पे यूज़ कर सकते हैं, आपको हर बार सेम एक्सटेंशन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। होपफुली आपको ये क्लियर हो गया होगा callextension कैसे क्रिएट की जाती है। अगर आपके पास कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you so much for watching guys.